सो, सभी प्रिय विद्यार्थियों को ढेर सारा नमस्कार। My self doctor Mukesh Kumar और स्वागत है आपका हमारे form MKS चैनल में। सो BSC NURSING COUNSELING वालों के लिए बहुत ही बड़ी गुड अपडेट यहाँ पे रहने वाली है। सो, यहाँ पर 2023 में जिन्होंने BSC NURSING का एंट्रेंस एग्जाम दिया है और वो काउंसलिंग करवा रहे हैं वो बहुत ही लकी है, क्योंकि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 2023 में ऐसा पहली बार हुआ है कि फर्स्ट काउंसलिंग से लेकर मॉपअप राउंड तक का पूरा टाइम टेबल पहले ही जारी कर दिया और यहाँ पर काउंसलिंग का सिस्टम पूरा ऑनलाइन कर दिया। पेमेंट भी आप ऑनलाइन ही कर सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और इतना ही नहीं, आपके लिए तीन ऑप्शन यहाँ पे दिए जा रहे हैं कि आप कॉलेज को रखना चाहते हो या कॉलेज को आप अवॉइड करना चाहते हो, कोई और कॉलेज आप चाहते हो उसको सेफ रखना चाहते हो, या फिर आप मिले हो कॉलेज को डिक्लाइन करना चाहते हो। इस प्रकार के ऑप्शन आपको मिले हुए हैं। जिस स्टेट की, जिस यूनिवर्सिटी की बात हम कर रहे हैं वो है आपका अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश की। यहाँ पर आपने अलॉटमेंट तो देख ही लिया होगा कि कौन सा कॉलेज आपको अलॉट हुआ है। अगर नहीं देखा है तो चेकआउट कर लेना। यहाँ पर आपने, मैंने आपको पहले बता दिया था कि 25 जून को आपका अलॉटमेंट आ जाएगा, ठीक है। तो आपने देख भी लिया होगा। और जो कॉलेज आपको मिला है वो आप 5 जुलाई 2023 से पहले पहले कभी भी ज्वाइन कर सकते हो। अब आती है बात सेकंड राउंड की। जिनको कॉलेज नहीं मिला है या फिर जो मिला है वो उनको पसंद नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, सेकंड राउंड में आप भाग ले सकते हो। अभी मौका है आपके हाथ में। अगर आपका कोई दूसरा स्टेट है तो अवश्य बता देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि पूरा अपडेट हम आपको देते हैं कोई भी स्टेट हो। तो फिलहाल इस वीडियो में हम यूपी की बात करने वाले हैं। सेकंड राउंड आपका 10 जुलाई को स्टार्ट हो जाएगा, डेट याद रखना, मैंने आपको बता दिया यहाँ पर। और इसका रिजल्ट आ जाएगा फिर 17 जुलाई को, क्लियर। अगर आपको इस राउंड में भी नहीं मिलता है फिर मॉपअप राउंड का ऑप्शन रहता है, ये देखिए, तो उसका भी डेट याद रखना 27 जुलाई 2023। अब यहाँ पर देखो फर्स्ट काउंसलिंग का आपका क्या रहा वो तो आप मेरे को कमेंट करके बता ही दोगे, कोई दिक्कत नहीं, सारे कमेंट यहाँ पे देखे जाते हैं। बट जिनको कोई दिक्कत आ रही है या फिर आपने काउंसलिंग में किस प्रकार ऑप्शन को सिलेक्ट करना है वो नहीं किया है तो चलो मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, इसके लिए आपको अटल बिहारी ABVMU के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। वो तो टेलीग्राम पर लिंक डाल देंगे हम, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आने के बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना है, ये काम आप अपने मोबाइल में भी कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो, आपको थोड़ा स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा चेकआउट का, ठीक है। यहाँ पर आप गाइडलाइन देख सकते हो और भी काफ़ी कुछ यहाँ पर आप इंफॉर्मेशन देख पा रहे होंगे। अब आप बोलेंगे सर कौन से ऑप्शन पे क्लिक करें, तो ये सी एन ई टी दो हज़ार तेईस B S nursing counselling live, इस पे भी आप क्लिक कर सकते हो काउंसलिंग गाइडलाइंस पे, ठीक है। तो जैसे आप क्लिक करते हो नया इंटरपेज ओपन हो जाता है। अब नीचे आपको चले जाना है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा common nursing entrance exam B S nursing, नीचे येलो कलर में आपको दिखाई दे रहा होगा लॉगिन, तो बस आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपके रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर डाल दो और आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल दो और लॉगिन आपको कर देना है। फिर आपका कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। ये पहले इस प्रकार का दिखाई देगा, तीन ऑप्शन मिलेंगे, counselling round first, view result, reprint, ठीक है। तो आपको काउंसलिंग राउंड फर्स्ट पे क्या करना है, क्लिक करना है। और जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो कॉलेज मिला है वो दिख जाएगा, है ना, कि इनाम में क्या निकला है, कौन सा कॉलेज आपको अलॉट हुआ है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे किसी विद्यार्थी को विवेकानंद वाला हो गया, लखनऊ वाला। अब देखो आपको भी ऐसे मिल जाएगा अगर अलॉट हुआ है तो, अगर नहीं हुआ है तो कुछ नहीं दिखेगा, ठीक है। अब यहाँ पर कंफर्मेशन पे जैसे आप क्लिक करते हो ये तीन ऑप्शन आपके सामने निकल कर आएंगे। अगर आप उसी कॉलेज को चाहते हो तो सीट अलॉटेड आप कर सकते हो फर्स्ट वाले पे, ठीक है। कंफर्म कि हमको तो बस यही चाहिए, आगे कुछ नहीं करना, तो आप फर्स्ट कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि ये सीट सेफ रहे लेकिन मैं सेकंड राउंड में भाग लेना चाहता हूँ, तो फिर आप इस वाले पे क्लिक कर देना, है ना। तो आपकी वो जो कॉलेज अलॉट हुई है वो सेफ रहेगी और आगे भी आप भाग ले सकते हो। और ऑप्शन थ्री पे डिक्लाइन का ऑप्शन है, अलॉटेड सीट को आप इग्नोर कर सकते हो अगर आपको पसंद नहीं है तो। फिर ऐसी कंडीशन में आपको पेमेंट करने की जरूरत नहीं है चालीस हज़ार। अगर आप फर्स्ट और सेकंड में करते हो तो फिर आपको पेमेंट करना होगा क्योंकि आपका एडमिशन हो जाएगा। तो यहाँ पर वही बात लिखी हुई है कि फर्स्ट एंड सेकंड वाले ऑप्शन में आपका कॉलेज कंफर्म हो जाएगा और आपको चालीस हज़ार रुपये फीस ऑनलाइन पे करनी होगी। सो प्रिय विद्यार्थियों, कॉलेज मिल गया तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं मिला तो कोई दिक्कत नहीं, अभी दूसरा मौका भी है राउंड सेकंड का, तो उसमें तो आपको मिल ही जाएगी। और तीसरा मौका भी है, ठीक है, मॉपअप राउंड का। तो जो भी आपकी इंक्वायरी है, जो भी आपके सवाल हो, कमेंट करके आप पूछ सकते हो, मैं आपके साथ हूँ। बाकी टेलीग्राम को जरूर फॉलो कर लेना, वहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट मैं डालता रहता हूँ। फिर ये टेलीग्राम को ज्वाइन करना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो जो भी आपका सवाल है कमेंट करके पूछ सकते हो।